हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? बढ़िया, चकाचक। चलिए आप लोगों के लिए मैं एक बेहद ही खास ये वीडियो बना रहा हूँ जो वाकई IIT और जेईई मेन की तैयारी करना चाहते हैं। जैसे क्लास ट्वेल्व में भी पढ़ रहे हैं और उसके साथ साथ आप जेईई मेन और IIT लेवल की आप तैयारी करना चाह रहे हैं, कुछ Physics में कुछ अच्छा करना चाह रहे हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। आप IIT और जेईई मेन लेवल की तैयारी आप यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। वरना वरना क्या होगा, आप बोर्ड की अगर तैयारी कर रहे हैं तो बोर्ड के साथ साथ ये भी कर रहे हैं, तो अगर आपके पास क्षमता है, एबिलिटी है पकड़ने का, कैचिंग करने का, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए, ठीक है। बातें समझ में आ रही होगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हम एक आवेशित छड़ लेंगे, ठीक है ना, एक समरूप आवेशित छड़ के कारण, ठीक है ना, किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे, ठीक है ना। एक समरूप टॉपिक है ये, एक समरूप आवेशित छड़ के कारण, ठीक है, एक समरूप आवेशित छड़ के कारण किसी बिंदु, किसी बिंदु, उसका नाम भी रख लेगा, चलिए अभी बाद में रखेंगे, किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना। बहुत ही बेहद खास फार्मूला ये बनने वाला है, जो कि आप फार्मूला याद रखेंगे, आप देखते ही धड़ाक से मारेंगे क्वेश्चन को। देखिए यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, एक हमने समरूप छड़ लिया, इस पर आवेशित मतलब समरूप आवेशित छड़ है, इस पर जो है प्लस क्यू आवेश इस पर है, वितरित है, एक समान रूप से वितरित है, प्लस क्यू आवेश, ये आपका छड़ रहा, ठीक है। इसके किसी पॉइंट पी पर, यहाँ पर कोई पॉइंट पी है आपका, इस पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो इसको हम इसको हम क्या करेंगे, ऐसे मिलाएंगे, इसके इंड पॉइंट को मिलाएंगे, दोनों इंड पॉइंट को ऐसे मिलाएंगे। बातें समझ में आ रही है क्या? इसके बाद हम यहाँ से एक परपेंडिकुलर इस पर डिस्टेंस परपेंडिकुलर डालेंगे इस छड़ पे, ये होगा आपका परपेंडिकुलर, ठीक है। यहाँ से हम यहाँ पे एक मानेंगे ये थीटा वन हो गया और एक मानेंगे ये थीटा टू हो गया, इसको चाहे तो आप घुमा करके इस छड़ को सीधे खड़े करके भी आप बना सकते हैं। मैं इस टाइप से आपको बना रहा हूँ, ठीक है ना। तो हम जानते हैं ना, पहले लिखेंगे, सिंपल सा लिखेंगे कि चित्रानुसार बिंदु छड़ के पास एक बिंदु P, चित्रानुसार छड़ के पास एक बिंदु P है, ठीक है ना। P पर वैद्युत क्षेत्र, P पर वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य ज्ञात करनी है। P पर क्या करनी है, वैद्युत क्षेत्र समर्थ ज्ञात करनी है। तो इसको ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, ठीक है ना, O से हम यहाँ पर एक पॉइंट O ले रहे हैं, ठीक है, O से। अब इस छड़ की जो लंबाई है आपकी, ये है आपकी L, इसकी छड़ की तो लंबाई भी तो होनी चाहिए यार, L, कैपिटल L ले ले, कैपिटल L ले ले रहा हूँ, ठीक है ना। और इसकी ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है आपकी आर है, ये छड़ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है आपकी आर है, ये पॉइंट आपका O है। बातें समझ रही है? तो हम लिखेंगे कि हम चित्रानुसार छड़ के किसी बिंदु O से, किसी बिंदु O से x दूरी पर dx लंबाई का, अभी देखिए यहाँ पर हम अब दूसरा चीज मैं बना रहा हूँ, कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये रहा आपका छड़, इस पर प्लस क्यू आवेश वितरित है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम आ, ये रहा आपका ये परपेंडिकुलर वाला, ठीक है ना, और ये आर डिस्टेंस है ये वाला, और यहाँ पे यहाँ से हम x दूरी पर, x डिस्टेंस पर x dx लंबाई की एक पट्टी काटेंगे। बातें समझ आ रही है क्या? एक dx लंबाई की एक पट्टी काटेंगे जिसकी जो लंबाई है dx है। बातें समझ आ रही है क्या? अब देखिए यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है इसको हमने मिलाया। अब देखिए ये आपका आया थीटा, ये थीटा हमने माना है, ठीक है ना, थीटा हम सिंपल में मान लेते हैं। ये पॉइंट आपका P रहा, और ये देखिए इसके कारण जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता जो होगी इधर की तरफ होगी DE, dx के कारण क्या होगी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता DE, ठीक है ना। इसका हम कंपोनेंट तोड़ेंगे, इसका हम कंपोनेंट तोड़ेंगे। ये आपका पॉइंट P है, इसका कंपोनेंट तो ये हो जाएगा आपका थीटा है, ये भी थीटा, आ, ये रहा आपका थीटा हो जाएगा, ये भी थीटा हो जाएगा, ये थीटा तो ये थीटा। अब देखिए इसका कंपोनेंट तोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, D E sine theta. Component तोड़ने आता होगा, जो थीटा से जुड़ा होता है वो कॉस थीटा होता है कंपोनेंट, और जो थीटा से नहीं जुड़ा होता है वो साइन थीटा कंपोनेंट होता है। और ये हो जाएगा डी कॉस थीटा। बातें समझ आ रही है क्या आपको? बातें समझ में आ रही क्या रही है? ये पॉइंट पर हमने कंपोनेंट तोड़ा। अब देखिए यहाँ पे ये पॉइंट आपका वो है, यही तो है, ओ से एक्स दूरी पर डी एक्स लंबाई का हमने एक पट्टी कटा यहाँ से, ठीक है ना, ये आर डिस्टेंस है और ये इसके कारण क्षेत्र, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी डी, और इसका कंपोनेंट तोड़ा हमने D cos theta D sine theta. बातें समझ आ रही है? तो हम लिखेंगे कि हम चित्रानुसार, ये तो आपका टॉपिक नेम है आपका, हम चित्रानुसार, ठीक है ना, हम चित्रानुसार छड़ के किसी बिंदु ओ से, छड़ के किसी बिंदु ओ से, छड़ के किसी बिंदु ओ से एक्स दूरी पर, एक्स दूरी पर, ठीक है ना, एक्स दूरी पर dx लंबाई अल्पांश के, लंबाई के अल्पांश, dx लंबाई के अल्पांश, अल्पांश मतलब बहुत छोटा, dx लंबाई के अल्पांश, ये इतना बड़ा नहीं है, बहुत छोटा सा है, जिस जो हमने dx भाग काटा, dx के बाद तो आप समझे होंगे, ठीक है ना, dx लंबाई के अल्पांश की कल्पना करते हैं, की कल्पना करते हैं। आपको प्रूफ भी अगर करने का आ जाएगा CLASS12 में तो आप कर सकते हैं। वैसे मैं, मैं आपको अच्छे तरीके से बता रहा हूँ कि आपका, आपको प्रूफ याद रहेगा, और प्रूफ जब याद रहेगा तो फार्मूले हमेशा याद रहेंगे और उसको सॉल्व कर लीजिएंगे आप, ठीक है। तो अल्पांश की कल्पना करते हैं, ठीक है ना, अल्पांश की कल्पना करते हैं। अब देखिए यहाँ पर, अब यदि अल्पांश लंबाई के कारण, अल्पांश लंबाई के कारण, अल्पांश लंबाई के कारण, ठीक है ना, अल्पांश लंबाई के कारण P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, इस पॉइंट P पर, P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता हमने क्या माना है, डी ई, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, डी ई, डी ई है, ठीक है। तो डी ई बराबर क्या होगा, तो डी ई, डी ई बराबर क्या होगा, हम, मैं आपको अभी बता रहा हूं, डी बराबर क्या होगा, के डी क्यू, के डी क्यू अपान में स्मॉल क्यू लिखो क्योंकि स्मॉल क्यू चार्ज है, के डी क्यू अपान में X square plus R square. मैं अभी आपको बताऊंगा कि ये कहां से आया डी बराबर। अब देखिए ई इज इक्वल टू क्या होता है, आप समझ रहे होंगे कि ई इज इक्वल टू होता है एफ बाई क्यू, ये होता है E is equal to F by Q होता है। ई इज इक्वल टू क्या होता है, हमने फार्मूला ये लिखवाया है। अब एफ इज इक्वल टू क्या आता है, K Q one Q two upon R square होता है। तो लिखेंगे के क्यू वन क्यू टू, यहाँ पर ये क्यू वन मान ले, Q one Q two upon R square into Q one है। क्यू वन से क्यू वन कैंसिल हो गया आपका, ई इज इक्वल टू क्या आ गया, K Q two upon R square. तो यहाँ पर डी ई लगा दे, डी ई तो यहाँ पर हो जाएगा डी क्यू, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है क्यू, तो डी क्यू लिख दिया, ये टू हटा दो, तो K D Q upon R square, R, R square के जगह पर क्या आएगा, ये, ये डिस्टेंस आएगी आपकी, ये डिस्टेंस कितनी होगी आपकी, आर स्क्वायर की जगह पर क्या होगा, ये डिस्टेंस आपकी क्या होगी, ये परपेंडिकुलर है तो ये हो जाएगा रूट में X square plus R square, क्योंकि कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर होता है। अब ये आर स्क्वायर है आपका, यहाँ पर आर स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर करोगे, इसका स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा। बातें समझ में आ रही है क्या? चलिए, मुझे आशा है कि एकदम बहुत आसानी से आप समझ गए होंगे, ठीक है ना। तो ये हमने लिखा। अब देखिए यहाँ पर डी क्यू बराबर क्या होगा, डी क्यू बराबर जहाँ डी क्यू बराबर Q by L into D X, ठीक है ना, Q by L D X, ये कहाँ से आया, यहाँ पर इसकी बातें कर लेते हैं। एल लंबाई पर क्यू चार्ज है टोटल, एल लंबाई पर क्या है, क्यू चार्ज है, तो वन लंबाई पर क्या हो जाएगा, क्यू बाई एल हो जाएगा। तो D Q, Q by L, तो डी क्यू से मल्टीप्लाई करें, डी क्यू चार्ज जो होगा कितने पर होगा, तो Q by L D X लंबाई पर हो जाएगा। डी क्यू चार्ज कितने पर होगा, Q by L D X लंबाई पर होगा। तो यही हमने Q by L D X लिखा। अब यहाँ पर देखेंगे हम कि इसके कारण अब हम एक्स दिशा में ज्ञात करेंगे डी ई साइन थीटा, तो लिखेंगे कि पी पर, डी क्यू के पी पर डी क्यू के कारण, डी क्यू के कारण एक्स दिशा में, एक्स दिशा में वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य, वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य, ठीक है, वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य। अब देखिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे डी ई एक्स, क्योंकि एक्स दिशा में है, D E X, D E X, X दिशा में क्या है, डी साइन थीटा, तो हम लिखेंगे डी साइन थीटा। और यहाँ पर देखिए डी साइन थीटा के जगह पर ये लिखेंगे, डी के जगह पर ये लिख देंगे के डी क्यू अपान में X square plus R square into sine theta is equal to D Q के जगह पर यह लिख देंगे हम क्यू बाई एल, तो क्या हो जाएगा K Q by L into X square plus R square into sine theta. बातें समझ में आ रही क्या? Q by L X square R square, X square plus R square है और साइन थीटा, और ये, ये डी एक्स बचा रहा है तो डी एक्स लिख देंगे। इतनी बातें समझ में आ रही है कि नहीं? इतनी बातें आपको समझ में आ रही है? डेट सिंपल अब हम लिखेंगे हम D E X is equal to K Q by L into X square plus R square sine theta into D X. बातें समझ में आ रही है कि नहीं? Sine theta into D X. Tan theta बराबर क्या होगा? टाइन थीटा यहाँ पे टाइन थीटा बराबर क्या होगा? लंब बटा आधार। तो लंब बटा आधार हम लिखेंगे, यानी कि x बटा x इक्वल टू क्या हो जाएगा, मैं इसको मिटा देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको मैंने समझाने के लिए लिखा था। तो यहाँ पर टाइन थीटा यानी कि x is equal to R tan theta, यही तो होगा भैया। इसको हमने इधर लिख दिया तो x बटा आर क्या होगा, क्या होगा, लंब बटा आधार, यही तो होता है लंब x बटा आधार is equal to tan theta. तो यहाँ पर हम x equal to R tan theta हमने लिख दिया, तो डी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या हो जाएगा R sec square theta into D theta. अब यही हम यहाँ पे उठा के ला करके रख देंगे डी एक्स की जगह पे, और एक्स के जगह पर, पर भी रख देंगे, यहाँ पर एक्स की जगह पर भी रख देंगे और डी एक्स की जगह पर भी रख देंगे R sec square theta D theta. That simply ये जो होगा D E X is equal to K Q upon L into X square की जगह पर लिखेंगे R square tan square theta हो जाएगा, R square tan square theta प्लस आर स्क्वायर है, आर स्क्वायर लिख दिया, इंटू साइन थीटा है, साइन थीटा लिखा हमने, डी एक्स के जगह पर लिखेंगे R sec square theta d theta, R sec square theta d theta. Space थोड़ा कम है, यहाँ पर हम देखिए आर स्क्वायर कॉमन ले लेते हैं बाहर, आर स्क्वायर कॉमन ले लें क्योंकि ये भी इसमें भी है इसमें भी है, तो यहाँ पर आर स्क्वायर हम कॉमन बाहर ले लेते हैं, यहीं पर हम लिख देते हैं आर एल आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा आपका one. Tan square theta plus one क्या हो जाएगा, सेक स्क्वायर थीटा। हम इसको इसी यहीं पर मिटा करके नहीं, चलो यहीं पर नहीं मिटाएंगे तुम लोग भूल जाओगे। D E X is equal to क्या हो जाएगा, K Q sine theta R sec square theta d theta upon में क्या हो जाएगा, L R square, L R square tan square theta plus one बराबर क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। सेक स्क्वायर थीटा से sec square theta cancel, R से एक आर से एक आर यहाँ पे कैंसिल, यहाँ पे बचेगा आर। अब देखिए यहाँ पर D E X is equal to क्या हुआ, K Q sine theta, K Q sine theta, ठीक है, यहाँ पर K Q sine theta into d theta बचा, अपान में ये एल आर बच गया। अब हम इसका क्या करेंगे, इसका क्या करेंगे, इंटीग्रेशन, दोनों तरफ हम इंटीग्रेशन का मार्क लगाएंगे, ठीक है, दोनों तरफ हम इंटीग्रेशन का मार्क लगाएंगे। अब यहाँ पर देखिए जब मार्क लगाएंगे तो यहाँ पर हम लगाएंगे थीटा टू से, माइनस थीटा टू से प्लस थीटा वन तक हम चलेंगे, ठीक है ना। जो लिमिट आपका लगेगा माइनस थीटा टू से प्लस थीटा तक हम चलेंगे, प्लस थीटा वन तक। तो यहाँ पर देखिए माइनस थीटा टू से प्लस थीटा वन तक हम चलेंगे, लिमिट लगा दिया हमने। बातें समझ में आ रही है क्या? स्पेस कम है, कहाँ करें यार, चलिए यहीं पर कर देता हूँ, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। डी के जगह पर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। ये एक्स दिशा की बात कर रहे हैं हम, एक्स दिशा की बात कर रहे हैं। ई इजकल टू क्या हो जाएगा, K Q upon L R, ये तो कांस्टेंट है, K Q upon L R. Sine theta का इंटीग्रेशन क्या होगा, minus of cos theta into इसका लिमिट लगेगा माइनस थीटा टू से प्लस थीटा वन तक। इसको इधर लिखो यार, प्लस थीटा वन तक, ठीक है। इसको आप लिमिट रखेंगे, पहले अपर लिमिट भरेंगे, इसके बाद माइनस करके लोअर लिमिट भरेंगे, तो इसका आंसर आ जाएगा। मैं लिख दूं क्या, चलो इसको पहले नोट करो, जल्दी फटाफट नोट करो, इसके बाद मैं इससे आगे मैं बढ़ रहा हूँ। ये अभी एक्स दिशा में निकला, वाई दिशा में भी भैया निकालना है। चलिए फटाफट नोट कीजिए, नोट हुआ कि नहीं? <laughs> अरे इतना जल्दी नोट कैसे हो जाएगा यार, भगवान भी नहीं है।
तेरे इश्क में, तेरे इश्क में, ये इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन नहीं पढ़ोगे समझ में नहीं आएगा बच्चों, इंटीग्रेशन पढ़ लिया करो। अगर इंटीग्रेशन नहीं पढ़े हो तो मेरे एक पॉलिटेक्निक का भी मैं कोर्स चलाता हूँ, तो पॉलिटेक्निक वाला में इंटीग्रेशन हमने पढ़ाया है, वहाँ से आप पढ़ सकते हो क्लास ट्वेल्व वालों, ठीक है। चलिए वीडियो पॉज करके वीडियो को स्टॉप कर लीजिएगा, इसके बाद अगर नोट नहीं किए हैं तो वीडियो को स्टॉप कीजिएगा, इसके बाद इसे आप नोट कर लीजिएगा। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ, या फिर आप समझ गए होंगे तो कोई बात नहीं, नोट करने की भी आवश्यकता नहीं है। इसको मिटाता हूँ मैं। ये एक्स दिशा में था, ठीक है ना, एक्स दिशा में था। चलिए हम शुरू करते हैं इसके आगे का। तो ई is equal to क्या होगा, K Q upon L R into, यहाँ पर देखिए माइनस कॉस थीटा है, माइनस कॉस, और पहले अपर लिमिट भरेंगे तो क्या होगा कॉस थीटा वन, और माइनस करके लोअर लिमिट भरेंगे तो लोअर लिमिट तो कोष्टक में डाल देते हैं माइनस कॉस थीटा और माइनस कॉस थीटा और माइनस लोअर लिमिट है ना तो माइनस थीटा टू हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे थोड़ा सा, यहाँ पर मैथमेटिकली चीज़ है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ई is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर भी आप गड़बड़ा जाएंगे, आप K Q upon L R into minus cos theta one लिख दीजिए, और माइनस है cos minus theta, cos minus theta याद कीजिए फोर्थ चतुर्थांश में चला जाएगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो कॉस माइनस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, प्लस कॉस थीटा आता है, तो हम लिख देंगे प्लस कॉस थीटा है, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस, और ये हो जाएगा कॉस थीटा टू, ठीक है। तो ई एक्स, ये ई एक्स होगा, ये एक्स दिशा में है, ठीक है ना, एक्स दिशा में, ये एक्स दिशा में, तो ई एक्स हम लिखेंगे is equal to K Q upon L R, क्या हो जाएगा कॉस थीटा टू, थोड़ा सा सजा लेते हैं, माइनस कॉस थीटा वन। अब आप कैसा भी क्वेश्चन आ जाए इस एक समरूप आवेशित छड़ के, तो अगर एक्स दिशा में निकालना हो, ठीक है ना, तो आप खटाक से ये निकल लगाएंगे फार्मूला, और एक्स दिशा में पूछ रखा होगा तो K Q upon L R cos theta two minus cos theta one, ये आपको दिया रहेगा, आप आसानी से कर सकते हैं। बातें समझ में रही क्या? अब हम वाई दिशा में हम फाइंड करेंगे, इसको तो आप नोट कर लिए होंगे, वाई दिशा में फाइंड करेंगे, ठीक है ना, एक्स दिशा में हो गया, अब हम वाई दिशा में इसी प्रकार, ठीक है ना, इसी प्रकार लिखेंगे P बिंदु P पर, बिंदु P पर dQ के कारण, वाई दिशा में वैद्युत क्षेत्र की सामर्थ्य, साथ साथ नोट करते रहिएगा आप, वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य, ठीक है, वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब वाई दिशा में हम ज्ञात करना है, तो वाई दिशा में डी कॉस थीटा होता है, तो D E Y is equal to D E cos theta is equal to हम लिखे थे क्या, डी क्या लिखे थे, डी कॉस थीटा को के क्यू अपान डी को क्या लिखे थे, K Q upon L into R square plus X square, ठीक है ना, पहले जैसा ही चल रहा है, सारा चीज़ पहले जैसा ही चल रहा है, into K Q D X upon में L into R square X square into cos theta हो जाएगा। बातें समझ में आ रही है क्या? अब चलिए पुनः हमने लिखा था एक्स बराबर are tan theta, D x बराबर R sec square theta D theta, differentiation चल रहा है यहाँ पे, बातें समझ में रही क्या? अब देखिए यहाँ पे अतः D E Y is equal to क्या हो जाएगा, के क्यू डी एक्स की जगह पर हम लिखेंगे R sec square theta D theta, R sec square theta D theta into cos theta upon में L into R square plus X square, R square के जगह पर लिख, एक्स स्क्वायर के जगह पर लिखेंगे R square tan square theta, तो आर स्क्वायर पर लिख ले, इसके बाद एक्स स्क्वायर के जगह पर लिखेंगे R square tan square theta, X square का क्या हो जाएगा R square tan square theta, तो R square tan square theta, ठीक है। आ, तो आर स्क्वायर हम यहाँ पर भी कॉमन लेते हैं, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ क्योंकि मैंने पिछले में बताया था, तो यहाँ पर हो जाएगा, डायरेक्ट मैं लिख दे रहा हूँ एल क्या हो जाएगा, L into L into R square sec square theta, ठीक है। सेक स्क्वायर थीटा से सेक स्क्वायर थीटा कैंसिल हो जा रहा है, आर से आर एक कैंसिल, यहाँ पर आर बचा, तो डी वाई बराबर क्या हो जाएगा, क्या बचा K Q upon L into cos theta D theta, यही तो बचा। दोनों तरफ इंटीग्रेशन लगा दो, ठीक है, दोनों तरफ हमने इंटीग्रेशन लगा दिया और हम क्या लिखेंगे, माइनस थीटा टू से प्लस थीटा वन तक चलेंगे, माइनस थीटा टू से प्लस थीटा वन तक, माइनस थीटा टू से लिमिट जो लगेगा आपका माइनस थीटा टू से प्लस थीटा वन तक, ठीक है ना।
माइनस थीटा टू से, ठीक है ना, प्लस थीटा वन। अब यहाँ पर देखिए हम मैं कर दे रहा हूँ डी ई वाई को इंटीग्रेशन करेंगे तो सिर्फ ई वाई बचेगा, और इसका इंटीग्रेशन करेंगे K Q upon L constant है, के क्यू अपान एल ले ले रहे हैं एल, और क्या बचा है भैया, आर बचा है ना, ये भी तो आर तो बचा है, K Q upon L R into cos theta का इंटीग्रेशन क्या होगा, साइन थीटा, लिमिट क्या लगेगा, माइनस थीटा टू से plus theta one, minus theta two से प्लस थीटा वन तक, ठीक है। ये आपका इधर था। दैट सिंपलाई ई वाई जो होगा आपका, E Y K Q upon L R into sine theta, पहले अपर लिमिट भरेंगे, इसके बाद लोअर लिमिट भरते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे साइन थीटा वन माइनस करके लो, लोअर लिमिट भरेंगे, माइनस करके साइन थीटा टू, तो साइन माइनस थीटा टू हो जाएगा, साइन माइनस थीटा टू। बातें समझ आ रही क्या, साइन माइनस थीटा टू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, इसको मैंने यहाँ पर लिख दिया। चलिए ई वाई, ई वाई क्या है आपका, K Q upon L R sine theta one, ठीक है, साइन थीटा वन, और इसके बाद साइन थीटा वन लिख दिया, और माइनस साइन माइनस थीटा बराबर क्या होता है, माइनस साइन थीटा होता है, और माइनस साइन थीटा, और यहाँ पर माइनस पहले भी लगा हुआ है तो प्लस हो जाएगा, sine theta one plus sine theta two, ठीक है। तो ई वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, K Q upon L R sine theta one plus sine theta two. ये आपका, ये तो आपका यहाँ पर लिख दे रहा हूँ यार, ये है टोटल एल डिस्टेंस, ये आपका कितने में आ गया, तो ई एक्स, ई एक्स दिशा में ये है और ई वाई दिशा में ये है। आप ये फार्मूला याद करके रखिएगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, ठीक है। तो एक्स दिशा में अगर दिया जाए तो आप ये फार्मूला लगाएंगे, वाई दिशा में अगर पूछे तो आप ये फार्मूला लगाएंगे sine theta one plus sine theta two, ठीक है ना। चलिए तो चलिए इसको आप नोट कीजिए फटाफट, और इस पर एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ, छोटा सा मात्र सिंपल सा एक क्वेश्चन करवाऊंगा जो कि आपको समझ में आ गया, आ जाएगा कि इस पर क्वेश्चन कैसे बनता है। थोड़ा सा आप ई एक्स और ई वाई अगर दोनों का रिजल्टेंट लेंगे तो दोनों को हम जोड़ देंगे, E X plus E Y, ठीक है ना, रिजल्टेंट लेंगे तो दोनों को हम जोड़ देंगे। चलिए मिटाऊ क्या, मिटाऊ क्या, बताओ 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 बताओ, मिटाऊ क्या। चलिए मैं मिटाता हूँ इससे, वीडियो स्टॉप करके नोट कर लीजिएगा। इसके आगे ये मैं मिटा दे रहा हूँ।
अगर हमें ई रिजल्टेंट फाइंड करना हो, ई रिजल्टेंट, तो क्या हो जाएगा, E X plus E Y, that simply क्या हो जाएगा, K Q upon L R. L R को क्यू अपान लेमडा एल को क्या लिख सकते हैं, क्यू अपान एल को क्या लिख सकते हैं, लेमडा। एकांक लंबाई में उपस्थित आवेश को क्या बोलते हैं, रेखीय आवेश घनत्व बोलते हैं। तो हम क्या लिख सकते हैं, लेमडा लिख सकते हैं। तो क्यू अपान एल को लेमडा भी लिख लिख सकते हैं, तो के लेमडा बाई आर लिख ले, कोई इफेक्ट कोई प्रॉब्लम नहीं आपको। के लेमडा अपान आर दोनों में सेम है, K Q upon L R, K Q upon L, common ले लिया, ये हो जाएगा आपका cos theta two minus cos theta one plus sine theta one plus sine theta two. कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसको हम लिख सकते हैं आई कैप में, ये आपका आई कैप में आ सकता है, एक्स दिशा में है तो, और ये आएगा आपका जे कैप में, अगर सदिश रूप में लिखे तो ऐसे, ठीक है। ई एक्स इसको भी I cap, E Y J cap, ठीक है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। ये ई रिजल्टेंट निकल गया आपका। अब चलिए थोड़ा सा मैं आपको सिंपल सा एक क्वेश्चन करा रहा हूँ, इसको हम पलट दे रहे हैं इसको, चलिए इसी पर ऐसे ही करा सकते हैं। ये एक हमने छड़ लिया, इस पर प्लस क्यू आवेश वितरित है एक समान रूप से, ये आपका क्वेश्चन है। और इस पर पी बिंदु पर एक पॉइंट दिया गया है, और ये जो है दोनों अल्फा है, दोनों एंगल जो है अल्फा है, दोनों एंगल क्या है आपका अल्फा है, और आ, दोनों एंगल अल्फा है, और हमें पी पॉइंट पर इस पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता फाइंड करना है या फिर वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य फाइंड करना है। तो हम कैसे फाइंड करेंगे, यहाँ पर देखिए थीटा वन थीटा टू, जो थीटा वन बराबर थीटा टू बराबर अल्फा, अल्फा है, ठीक है। इसको हम ऐसे भी बना सकते हैं, प्लस की आवेश वितरित है, यहाँ पर एक पॉइंट पी है जिस पर हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। ये है आपका अल्फा एंगल, ये भी अल्फा एंगल है, ये दोनों तरफ से बन के आ सकता है, ये किधर भी घुमा करके ये क्वेश्चन आ सकता है आपको, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो थोड़ा सा हम ध्यान देंगे। थीटा वन, यहाँ पर देखेंगे कि थीटा वन बराबर थीटा टू बराबर अल्फा है, क्वेश्चन है ये। देखिए इस क्वेश्चन को थीटा वन बराबर थीटा टू बराबर अल्फा है, दोनों से भी है ना भैया। अब देखिए यहाँ पे तो ई एक्स जो हो जाएगा आपका, ई एक्स जो होगा, ई एक्स दिशा में, ई एक्स दिशा में क्या था, के क्यू अपान एल आर था, तो हम के क्यू अपान एल को के लेमडा बाई आर लिख सकते हैं, के lambda by are, के लेमडा, चलिए के क्यू अपान एल आर ही लिख लेते हैं यार, तुम लोग घबरा जाओगे। के क्यू अपान एल आर हमने लिख दिया यहाँ पे। अब देखिए cos theta two, cos theta two, cos theta two और यहाँ पर माइनस कॉस थीटा वन, तो लिखेंगे cos alpha minus cos alpha, ये तो लिखेंगे cos alpha minus cos alpha, ठीक है ना। तो ई एक्स दिशा में आपका क्या हो जाएगा, ई एक्स दिशा में क्या हो जाएगा आपका, ये जो हो गया आपका जीरो हो जाएगा, ये cos alpha minus cos alpha zero हो जाएगा, तो के Q upon L R into zero, तो ई एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ई एक्स दिशा में क्या हो जाएगा आपका, जीरो। अब हम बात करेंगे ई वाई दिशा में, ई वाई दिशा में, तो देखिए ई वाई दिशा में आपका क्या होगा, ई वाई दिशा में हमने क्या निकाला था, के क्यू अपान एल आर और sine theta one plus sine theta two, यानी कि sine alpha plus sine alpha, यही तो लिखेंगे, दोनों एंगल यही है। तो ई वाई बराबर क्या हो जाएगा, के Q upon L R sine alpha plus sine alpha, ये क्या हो जाएगा टू साइन अल्फा, यही तो होगा। तो लिख सकते हैं दैट्स इम्प्लाई ई वाई बराबर टू के Q upon L R, two के Q upon L R sine alpha, या फिर लिख सकते हैं के क्यू अपान एल को लेमडा भी लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं टू के lambda upon are sine alpha, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ई एक्स दिशा में हो गया जीरो और ई वाई दिशा में आपका ये आ रहा है टू के lambda upon are sine alpha. बातें समझ में आ रही है क्या? इसको हम इन्फिनिटी पर भी कर सकते हैं, ये ले आकर के इन्फिनिटी पर भी। चलिए थोड़ा सा मैं अगले में भी आपको बताऊंगा, थोड़ा सा आप सिंपल सा ये क्वेश्चन था, आ, आप समझ गए होंगे। चलिए मैं एक और क्वेश्चन थोड़ा सा लिख देता हूँ, टारगेटिंग क्वेश्चन, आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा इस पर। ये आपका ये इन्फिनिटी तक ये एक तार है, इस पर प्लस क्यू आवेश एक समान रूप से वितरित है, ये इन्फिनिटी तक जा रहा है और नीचे भी इन्फिनिटी तक जा रहा है। ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट पी है, ये डिस्टेंस है आर। तो हमें इस पॉइंट पी पर वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य ज्ञात करना है, इस पॉइंट पी पे, ठीक है ना। इस पॉइंट पी पर हमें वैद्युत क्षेत्र, ये माइनस इन्फिनिटी तक है, ये प्लस इन्फिनिटी तक, ये तार बहुत लंबा है, इन्फिनिटी तक है, और ये यहाँ इस पॉइंट पर पी पर हमें वैद्युत क्षेत्र सामर्थ्य ज्ञात करना है। इसको आप ज्ञात करके लाइएगा एक्स दिशा में और वाई दिशा में। अगले लेक्चर में मैं इसका ये पार्ट वन रहेगा, पार्ट टू में मैं आपको इसको सॉल्व करके बताऊंगा, ठीक है ना। याद रहेगा, आप इसको करके आइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।